नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. खुशखबरी, अब सीएससी सेंटर भी चला सकते हैं राशन डिपो संचालक। रेवाड़ी के डीसी यशेंद्र सिंह ने बताया कि सरकार की ओर से जनसेवा को समर्पित होकर कार्य करने वालों को पूरा सहयोग दिया जा रहा है। विभागीय योजना से अवगत कराते हुए जिला खाद्य एवं आपूर्ति नियंत्रक डॉक्टर अशोक कुमार राउत ने राशन डिपो धारकों को बताया कि वो राशन वितरण के कार्य के साथ साथ अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए सीएससी केंद्र का कार्य भी कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि सीएससी केंद्र का कार्य करने के लिए डिपो धारक के पास अपना कंप्यूटर या laptop, internet connection, web cam, fingerprint यंत्र व प्रिंटर इत्यादि की सुविधा होनी चाहिए। उन्होंने बताया कि डिपो धारक सीएससी केंद्र के माध्यम से लाभार्थी को सभी सरकारी व 400 से अधिक वाणिज्यिक सेवाएँ सीएससी डिजिटल सेवा पोर्टल से प्रदान करके अपनी आमदनी में इजाफा कर सकते हैं और आमजन को लाभान्वित कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि इसके लिए डिपो धारकों को सीएससी एसपीवी के जरिए ट्रेनिंग भी दी जाएगी। Haryana में बदला स्कूलों का समय। गर्मी को देखते हुए Haryana में सभी स्कूलों के समय में बदलाव किया गया है। अब स्कूलों में सुबह सात बजे से कक्षाएँ प्रारंभ होंगी और दोपहर बारह बजे छुट्टी करनी होगी। इस संबंध में आदेश जारी कर दिए गए हैं। यह आदेश चार मई से लागू होंगे और आगामी आदेशों तक जारी रहेंगे। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने कहा है कि ये नियम सभी स्कूलों, निजी और सरकारी दोनों पर लागू होंगे। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने सोमवार को स्कूलों का समय बदलने की घोषणा कर दी। वहीं सरकारी स्कूलों में अच्छी शिक्षा के साथ साथ अब स्कूली बच्चों की सेहत का भी ख्याल रखा जाएगा। इसके लिए तैयारियां शुरू हो गई हैं। प्रदेश में 22 लाख से अधिक बच्चों के हेल्थ कार्ड बनाए जाएंगे, जिनके जरिए बच्चों की सेहत का ख्याल रखा जाएगा। स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से स्कूलों में बच्चों की जांच कर यह हेल्थ कार्ड बनाए जाएंगे। बिजली आपूर्ति में सुधार, संकट से उभर रहा Haryana. केवल Haryana ही नहीं बल्कि पूरे उत्तर भारत में बिजली की किल्लत नए रिकॉर्ड बना रही है। राज्य के बिजली अधिकारियों को समझ में नहीं आ रहा है कि आपूर्ति और मांग के बीच 5000 मेगावाट से ज्यादा के अंतर को कैसे पाटा जाए। इसके लिए बाकायदा बिजली कट शेड्यूल भी जारी किया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी बिजली की आपूर्ति नहीं हो पा रही है। लेकिन रविवार रात आपूर्ति में सुधार होने से प्रदेश बिजली संकट से उभर रहा है। एक तरफ तो सूर्यदेव अंगारे बरसा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ बिजली के अघोषित कट ने न केवल आम आदमी जनमानस का हाल बेहाल कर रखा है, बल्कि उद्योगों की चिमनियों को भी ठंडा कर दिया है। प्रदेश में बिजली सरप्लस होने का दावा करने वाले नेताओं को भी समझ नहीं आ रहा है कि इस संकट से कैसे बाहर निकला जाए। वहीं राज्य में बिजली उत्पादन करने वाले पावर प्लांट महज आधी क्षमता से ही काम कर रहे हैं। वहीं अडानी और टाटा ग्रुप से बिजली आपूर्ति करार विवादों में उलझे पड़े हैं। न तो विवाद सुलझ रहे हैं और न ही उत्पादन बढ़ पा रहा है। ऐसे में अब सरकार की उम्मीद भी मौसम पर टिकी हुई है। अगर अगले कुछ दिनों में सूर्यदेव ने कुछ नरमी न दिखाई तो हालात और भी विकराल होने तय हैं। एचटेट अभ्यर्थियों को दिया आईआरआईएस बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन का एक और अवसर। Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी द्वारा Haryana अध्यापक पात्रता यानी एचटेट परीक्षा 2021 के अभ्यर्थियों के हितों को ध्यान में रखते हुए आईआरआईएस बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन प्रक्रिया पूर्ण करने का एक और अवसर प्रदान किया जा रहा है। अनुपस्थित रहे अभ्यर्थी 10 मई से लेकर 13 मई तक प्रातः नौ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक बोर्ड मुख्यालय भिवानी में उपस्थित होकर अपनी I R I S biometric verification प्रक्रिया पूर्ण कर सकते हैं। बता दें कि Haryana अध्यापक पात्रता परीक्षा 2021 का संचालन 18 व 19 दिसंबर 2021 को संपूर्ण कराया गया था तथा परीक्षा परिणाम की बात करें तो 28 जनवरी 2022 को घोषित किया जा चुका है। असमंजस में किसान माजरा एम्स के लिए जमीन अधिग्रहण बना मजाक, डीसी के दावे को मंत्री ने झुठलाया। माजरा में प्रस्तावित एम्स के लिए जमीन सरकार के नाम कराना मजाक बनता जा रहा है। एम्स कमेटी की ओर से तमाम औपचारिकताएं पूरी की जा चुकी हैं। डीसी बिना किसी देरी के सोमवार से जमीनों की रजिस्ट्रियां किसानों के नाम कराने की बात कह चुके हैं, लेकिन कैबिनेट मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल ने इस प्रक्रिया में अभी और समय लगने की बात कही है। ग्रामीण यह समझ ही नहीं पा रहे हैं कि आखिर जमीन सरकार के नाम कराने की प्रक्रिया में अभी कितना समय और लगेगा। ग्रामीण जमीन अधिग्रहण में बार बार हो रही देरी को लेकर प्रशासन की कार्यशैली पर सवाल उठाने लगे हैं। एम्स के लिए बनाई गई कमेटी जमीन सरकार के नाम कराने की आवश्यक औपचारिकताएं पूरी करा चुकी है। डॉक्टर बनवारी लाल का कहना है कि जमीन सरकार के नाम कराने की प्रक्रिया शुरू होने में अभी हफ्ता दस दिन और समय लग सकता है। प्रशासन जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया जल्द शुरू कराने के लिए गंभीरता से प्रयास कर रहा है। ये कहना है सहकारिता मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल का। कोरोना केस बढ़ने पर Haryana सरकार चिंतित, पिछली लहर में काम करने वाले युवाओं को फिर से दिया जाएगा रोजगार। Haryana एनसीआर के जिलों खासकर गुरुग्राम और फरीदाबाद में कोविड 19 बढ़ते मामलों ने एक बार फिर से Haryana स्वास्थ्य विभाग के आला अधिकारियों की नींद उड़ा दी है। हालांकि स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने परेशान नहीं होने और लोगों से सावधानी बरतने के साथ ही नियमों का पालन करने की अपील की है। स्वास्थ्य मंत्री ने एक बार फिर से उन कर्मचारियों को बुलाने के निर्देश जारी किए हैं जिन्होंने कोविड के पिछली लहरों में काम किया था। ठेके पर लगाए गए इन कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया गया था। ये सभी कर्मचारी दोबारा उन्हीं नौकरी पर रखे जाने की मांग कर रहे थे। धीरे धीरे कोविड नाइन्टीन के आंकड़े पाँच सौ तक पहुंचने जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के आला अफसरों और विशेषज्ञों ने लोगों को मात्र सावधानी बरतने की सलाह दी है। उन्होंने यह भी कहा है कि फिलहाल कोई चिंता करने वाली बात नहीं है, Haryana में सभी इंतजाम पूरे हैं। पाँच मई से शुभारंभ, पाँच लाख विद्यार्थियों को टैबलेट देगी Haryana सरकार, रोज मिलेगा इतना डाटा, सिर्फ ये काम कर सकेंगे। डिजिटल इंडिया अभियान को आगे बढ़ाते हुए Haryana सरकार सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले पाँच लाख विद्यार्थियों को टैबलेट और फ्री डेटा प्रदान करने जा रही है। मुख्यमंत्री रोहतक स्थित महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय के टैगोर ऑडिटोरियम में पाँच मई दो हजार बाईस को टैबलेट वितरण समारोह का शुभारंभ करेंगे। इस दौरान रोहतक शहर के सरकारी विद्यालयों के विद्यार्थियों को टैबलेट प्रदान किए जाएंगे। राज्य के एक सौ उन्नीस खंडों में यह टैबलेट वितरण समारोह इसी दिन आरंभ होगा। अन्य जिलों की बात करें तो मंत्री, सांसद, विधायक, अन्य अतिथि, उपायुक्त एवं जिला प्रशासन के साथ मिलकर इसी दिन टैबलेट वितरण करेंगे। योजना में सरकारी विद्यालयों की कक्षा दसवीं से बारहवीं में पढ़ने वाले सभी विद्यार्थियों को टैबलेट, दो जीबी डेटा फ्री तथा पीएएल यानी पर्सनलाइज्ड अडेप्टिव लर्निंग प्लेटफॉर्म उपलब्ध करवाया जा रहा है। इन कक्षाओं को पढ़ाने वाले सभी पीजीटी, जिनकी संख्या लगभग तैंतीस हजार है, को भी फ्री टैबलेट दिया जा रहा है। विद्यार्थियों को दिए जाने वाले टैब केवल शिक्षण कार्य के लिए ही काम में लिया जाएगा। इस टैब में केवल और केवल शिक्षा विभाग द्वारा चयनित ऐप ही खुल पाएगी। इस टैब के लिए बच्चों के नाम से सिम जारी किए जाएंगे। टैब के माध्यम से ही शिक्षक ऑनलाइन होमवर्क दे सकेंगे और ऑनलाइन ही चेक भी किया जा सकेगा।
ऑफलाइन परीक्षाओं को लेकर कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी ने जारी की गाइडलाइन। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय ने 17 मई से आरंभ होने जा रही स्नातक, स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों व अन्य पाठ्यक्रमों की परीक्षाओं को लेकर सोमवार को गाइडलाइन जारी कर दी है। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर हुकम सिंह ने बताया कि विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर सोमनाथ सचदेवा ने छात्र हितों को ध्यान में रखते हुए व परीक्षा संबंधी समस्याओं का संज्ञान लेते हुए स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर, बी फार्मेसी चतुर्थ, छठा व आठवां सेमेस्टर और विधि सहित अन्य पाठ्यक्रमों की सेमेस्टर परीक्षाएँ ऑफलाइन मोड में संचालित करने का निर्णय लिया है। इसकी अधिसूचना सभी संबंधित विभागाध्यक्षों, निदेशकों को ईमेल के माध्यम से जारी कर दी गई है। पंजाब सरकार को झटका, बेअदबी मामले में गुरमीत राम रहीम को हाईकोर्ट से राहत, वीसी से होगी पेशी। बेअदबी मामले में डेरा प्रमुख गुरमीत राम रहीम की याचिका पर हाईकोर्ट ने इस मामले में दर्ज अन्य दोनों एफआईआर पर भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग यानी वीसी के ज़रिए पूछताछ किए जाने के आदेश जारी किए हैं। पंजाब पुलिस के एसआईटी को ये आदेश दिए गए हैं और सरकार द्वारा इन दोनों एफआईआर में डेरा मुखी की कस्टोडियल इंटेरोगेशन की मांग को खारिज कर दिया गया है। साथ ही मामले की सुनवाई इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक स्थगित कर दी गई है। हाईकोर्ट ने सोमवार को सरकार की इस मांग को खारिज कर इस मामले में डेरा मुखी से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए पूछताछ किए जाने के आदेश जारी किए हैं। शराब के ठेके बंद नहीं करवाना चाहते गाँव के लोग, जींद में केवल एक पंचायत ने भेजा प्रस्ताव। अब ग्रामीण अपने गाँव में शराबबंदी के लिए दिलचस्पी नहीं दिखा रहे हैं। गत वर्ष जींद ज़िले की दो ग्राम पंचायतों ने और इस बार केवल एक ही ग्राम पंचायत ने ही शराबबंदी का प्रस्ताव विभाग के पास भेजा है। इस बार केवल रामकली ग्राम पंचायत ने ही शराबबंदी का प्रस्ताव भेजा है। ग्यारह मई को शराब ठेकों का वर्तमान वित्तीय सत्र समाप्त हो जाएगा। गौरतलब है कि इस समय जींद ज़िले में करीब एक सौ चार शराब ठेके और एक सौ अस्सी उप ठेके चल रहे हैं। साल दो हज़ार उन्नीस में डिप्टी सीएम और आबकारी एवं कराधान विभाग के मंत्री का पद संभालते ही दुष्यंत चौटाला ने कहा था कि प्रदेश के उन गाँवों में शराब ठेके नहीं खोले जाएँगे, जिन गाँव की पंचायत अपने यहाँ शराब ठेका नहीं खोले जाने का प्रस्ताव सरकार को भेजेगी। बता दें कि शराब ठेकों का वर्तमान वित्तीय सत्र 11 मई 2022 को समाप्त होने जा रहा है। Haryana में इस साल सैंतालीस फ़ीसदी कम हुआ गेहूँ का उत्पादन, जानिए क्या रहे इसके पीछे कारण। केंद्रीय खाद्यान्न भंडारण में सबसे बड़ी भूमिका अदा करने वाले प्रदेश Haryana में इस बार गेहूँ पर्याप्त मात्रा में नहीं हुआ। प्रतिकूल क्लाइमेट, तापमान में बढ़ोतरी, गेहूँ के रकबे में कमी के चलते इस बार पिछली बार की अपेक्षा सैंतालीस फ़ीसदी उत्पादन कम हुआ है। यह अपने आप में एक रिकॉर्ड है। हालाँकि इसके कयास मार्च में ही लगने शुरू हो गए थे। कृषि अधिकारी भी इसकी पुष्टि कर चुके हैं। इस साल प्रदेश में गेहूँ की बिजाई भी पिछले साल की अपेक्षा तीन लाख हेक्टेयर भूमि पर कम हुई है। बीते वर्ष की बात करें तो करीब पच्चीस लाख तैंतीस हज़ार हेक्टेयर में हुई थी। इस बार यह कम होकर बाईस दशमलव नौ लाख हेक्टेयर रह गई है। इस बार मार्च महीने में तापमान में हुई वृद्धि, बेमौसमी बारिश के कारण गेहूँ का दाना कमज़ोर रह गया। यही कारण रहा कि प्रति एकड़ से 16 से 18 क्विंटल तक ही उत्पादन हुआ, जबकि पिछली बार यह 22 क्विंटल तक था। सरसों के दामों में हुई बेतहाशा वृद्धि के चलते सरसों का रकबा बढ़ा तो वहीं गेहूँ का रकबा कम हो गया।
फतेहाबाद सिविल हॉस्पिटल में आई अप्रेंटिसशिप के पदों पर भर्ती, दसवीं पास करें आवेदन। फतेहाबाद सिविल हॉस्पिटल द्वारा इच्छुक अभ्यर्थियों से अप्रेंटिस पद पर अप्रेंटिस पीरियड के लिए आवेदन मांगे गए हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं, वे ऑनलाइन माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। उम्मीदवार अपने आवेदन आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से भेज पाएंगे। आवेदकों से अनुरोध है कि वे सबसे पहले वह पदों के अनुसार अपनी योग्यता जांचें तथा बाद में इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि की बात करें तो पाँच मई दो हजार बाईस शाम पाँच बजे तक है। इन पदों के लिए आवेदन भेजने वाले उम्मीदवार दसवीं पास होनी चाहिए। इन पदों के लिए उम्मीदवार को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। न्यूनतम आयु की बात करें तो 18 साल और अधिकतम आयु 26 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। Haryana में अचानक से दोगुना हुए मिट्टी के मटकों के दाम, जानिए क्या रही वजह। Haryana में भीषण गर्मी का प्रकोप जारी है और जहां इस गर्मी से आमजन का हाल बेहाल है, तो वहीं मिट्टी के बर्तन बनाने वाले कुम्हारों की चांदी हो रही है। पारा बढ़ने के साथ ही मिट्टी से बने मटकों की मांग भी तेजी से बढ़ गई है, लेकिन इसके साथ ही मटकों पर भी महंगाई का असर साफ नजर आ रहा है। दरअसल इस बार गर्मी ने समय से पहले ही अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। पहले जो मटका आसानी से पचास साठ रुपए में मिल जाता था, वही मटका अब सौ रुपए का मिल रहा है, यानी मटके की कीमत में दोगुनी वृद्धि हो गई है। सुबह की शुरुआत होते ही सूर्य की तपिश लोगों को जला रही है और ऐसे में जब अप्रैल में यही हाल है तो मई जून के महीने में गर्मी का सितम कैसे सहा जाएगा। कोरोना काल के दौरान डॉक्टरों ने भी लोगों को फ्रिज का ठंडा पानी पीने के बजाय मिट्टी के मटके का पानी पीने की सलाह दी थी। मटका विक्रेताओं ने बताया कि कोरोना काल के दौरान जहां हर रोज चालीस से पचास मटकों की बिक्री हो जाती थी, तो वहीं अब गर्मी बढ़ने के साथ रोजाना सत्तर से अस्सी मटकों की बिक्री हो रही है। खासकर कोरोना की पहली लहर के बाद से मिट्टी के मटकों की तरफ लोगों का रुझान बढ़ा है। Haryana में पाँच मई तक कैसा रहेगा मौसम, लोगों के लिए राहत की खबर। अप्रैल का महीना खत्म हो चुका है और अब मई का महीना आरंभ हो गया है। आने वाले दिनों में Haryana का मौसम कैसा रहेगा, इस बात को हर कोई हरियाणवी जानना चाहेगा। ऐसा इसलिए भी क्योंकि इस साल समय से पहले ही गर्मी पड़ने की वजह से सभी पुराने गर्मी के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, जिस वजह से मई महीने में सबकी निगाहें टिकी हुई है। आखिर मई में किस तरह के मौसम का तापमान रहेगा। चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय के कृषि मौसम विज्ञान विभाग ने एक मई दो हजार बाईस से पाँच मई दो हजार बाईस तक Haryana के मौसम का पूर्वानुमान बताया है। मौसम विभाग के मुताबिक अब प्रदेश में गर्मी से कुछ राहत मिलने के आसार हैं, क्योंकि पश्चिमी विक्षोभ के कारण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर हवाओं में परिवर्तन और राजस्थान के ऊपर एक चक्रवाती परिसंचरण के बनने से मौसम में बदलाव आने की संभावना बन रही है। दक्षिण Haryana के अलग अलग स्थानों पर हल्की बारिश के साथ धूल भरी हवाएं चलने के साथ ही छिटपुट बारिश या फिर गरज के साथ छींटे पड़ने की भी संभावना बन रही है, जिससे राज्य में चार मई तक मौसम सामान्य रूप से परिवर्तनशील रहने की संभावना बताई गई है। लेकिन इसके बाद पांच मई से राज्य में फिर से मौसम गर्म और शुष्क रहने की संभावना है। पांच मई तक आपको मौसम में बदलाव देखने को मिलेंगे और गर्मी से राहत मिलती दिखाई देगी। अब आगे यह देखना होगा कि पूरा मई का महीना किस तरह से बीतता है।
इफ्को ने जारी किए खाद के नए दाम, अब इतने में मिलेगी यूरिया और डीएपी के खाद के कट्टे। इफ्को ने खाद के नए दाम की लिस्ट जारी कर दी है। आइए खबर में जानते हैं कि किसानों को अब यूरिया व डीएपी खाद कितने रुपए में मिलेगी। खरीफ सीजन 2022 शुरू होने से पहले ही केंद्र सरकार ने किसानों को बड़ी राहत दे दी है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे माल के भाव में बढ़ोतरी के बावजूद केंद्र सरकार के स्वामित्व वाली कंपनी यानी इफ्को ने साल दो हज़ार बाईस में खरीफ सीजन के लिए उर्वरक की कीमतों में किसी भी प्रकार की बढ़ोतरी नहीं की है। पिछले वर्ष की भांति इस वर्ष भी सभी प्रकार के उर्वरकों का मूल्य समान रहेगा। यह मूल्य उर्वरक के पैकेट पर लिखा रहता है। किसान इन दामों पर ही इस वर्ष यानी साल 2022 में अलग अलग खाद खरीद पाएंगे। यूरिया की बात करें तो दो सौ छियासठ रुपए पचास पैसे में प्रति बैग, जो कि 45 किलोग्राम का होगा, मिलेगा। साथ ही डीएपी की बात करें तो तेरह सौ पचास रुपए में मिलेगा, जो कि 50 किलोग्राम का बैग आता है। एनपीके यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का कट्टा चौदह सौ सत्तर रुपए में मिलेगा, जिसका वजन की बात करें तो पचास किलोग्राम होगा। वहीं एमओपी यानी म्यूरेट ऑफ पोटाश सत्रह सौ रुपए में मिलेगा, जिसका वजन पचास किलोग्राम होगा। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।